इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। ये अबहती नाक, छीकने, खुजली और आखों में पानी आने से भी राहत देता है। ब्रोक्सम एलेस सिर्फ भोजन के साथ या भोजन के बिना एक खुराक और अवधी में डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार लिया जाता है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिती पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रती कैसी प्रतिक्रिया करते हैं। आपको स्वास्थ सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। सबसे आम दुश प्रभाव मतली, दस्थ, पेट दर्द, उल्टी, मानस्पेशियों में एंठन, स सिर्दद, त्वचा पर लाल चिकते और हिरदय गती में वृद्धी हैं। इनमें से अधिकान शस्थाई हैं और आमतोर पर समय के साथ हल हो जाती हैं। अपने चिकित्सक से सीधे संपर्क करें यदि आप इनमें से किसी भी दुश प्रभाव के बारे में चिंतित हैं। यह दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्योंकि इससे नींद खराब हो सकती है। कभी भी स्वध दवा का समर्थन न करें या किसी अन्य व्यक्ति को अपनी दवा की सलाहा न दें। इस दवा को लेते समय परियाप्त मात्रा में तरल पदार्थ लेना फायदे मंद होता है इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं। अगर आपको केड़नी या लीव की कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को भी बताना चाहि विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद